हेलो तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल में। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं जो कि आज के लिए एक तरीके से सेकंड टी टेन रहेगा। हालांकि ये थर्ड टी टेन है, बट पहले वाले दोनों ना सेम टीम के थे, दोनों ही मैचेस। तो अभी के लिए थर्ड टी टेन है जिसमें कि फाइव फिफ्टीन रही इस मैच की हेडलाइन। ग्राउंड वही सेम है, एक ही ग्राउंड पर ही खेलते हैं। पिच का कोई ज़्यादा रोल होता नहीं है क्योंकि मैट वाली पिच होती है यहाँ पर। और यहाँ से ओवरसीज़ वर्सेस किजीरा यूनाइटेड के बीच में जो मैच खेला जाएगा, अब इसका नाम ऐसे ही प्रोनाउंस करते होंगे भाई, ठीक है, जीरा यूनाइटेड या कजीरा यूनाइटेड जो भी है समझ लो तुम, यही वाली टीम है। और दोनों टीम बड़ी ख़राब है आज के लिए, ठीक है। तो कैसा कुछ परफॉर्मेंस रहेगा, कौन से प्लेयर लेने कौन से नहीं लेने, क्योंकि सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है जब टी टेन में दो ऐसी टीम्स हो जो बड़ी ख़राब खेलती हो, जिन्होंने अब तक मैचेस विन ना किए हों। अब दोनों ही ख़राब है तो आज के लिए कोई ना कोई तो अच्छा करके जाएगा, तो वो कौन से होंगे खिलाड़ी, वो कौन से नहीं, सारी चीज़ें करने वाले डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना एंड सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी जब आप वीडियो पूरा आखिर तक देखोगे। और साथ साथ Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है उसका, जल्दी से जाके आप ज्वाइन करोगे तो सबसे बेहतर रहेगा, ठीक है। जल्दी जाके एकदम ज्वाइन कर लेना है। तो अभी चलते हैं अपने ज़रा मैच प्रीव्यू के ऊपर। तो फाइव फिफ्टीन मारसा क्रिकेट क्लब में रहेगी इस मैच के, आ, मारसा क्रिकेट क्लब में जो मैच है वो खेला जाएगा, जैसा मैंने बताया। बाकी बात करते हैं ओवरसीज़ की। पहले दोनों टीम्स क्लियर कर देता हूँ। दोनों ही टीम ने अब तक कुछ ज़्यादा खास परफॉर्मेंस दिया नहीं है। दोनों ने आठ मैचेस खेले हैं अभी तक इस टूर्नामेंट में, ठीक है, जिसमें से आठ में से इन्होंने अब तक सिर्फ एक ही मैच जीता है। दोनों ही टीम्स की बात कर रहा हूँ, अभी तक इन्होंने सिर्फ एक एक मैच ही जीता है। बट ओवरसीज़ की जो टीम है उन्होंने स्ट्रॉन्ग टीम को हराया था। इवन जो हमारी दूसरी टीम है गजीरा यूनाइटेड, वो टीम अच्छी है बट अभी तक जीत नहीं पाए हैं, तो उनके लिए आज का जीतना अब मैं बोल सकता हूँ ज़्यादा चांसेस है। बाकी बात करते हैं ओवरसीज़ की जो आज के लिए प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। आ, तो यहाँ से डैनियल नीवटन है, नीवटन ऐसा कुछ नाम होगा, के साइलेंट होगा यहाँ पर भी, एज यूजुअल इंग्लिश की प्रॉब्लम। बाकी डैनियल है यहाँ से आठ मैच में नाइन्टी रन से पंद्रह का ही एवरेज देखने को मिलता है। लियम स्टुअर्ट है, right hand bat right arm medium, सात मैच में रन तो नहीं है देखो भाई, बट हाँ विकेट ऐसे हैं कि भाई छः में इन्होंने बॉलिंग कराई है जिसमें इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं, तो कुछ ना कुछ तो करके जाते ही हैं, या तो बैटिंग से बॉलिंग से। उसके बाद में सेंथिल राज है जो एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, पैंतालीस मैच में छः सौ तीन रन है, सेवनटीन पॉइंट सेवन थ्री का एवरेज है। और यहाँ से इन्होंने भी छः मैच में बॉलिंग कराई जिसमें विकेट इन्होंने तीन निकाले हुए हैं। बट अभी के लिए बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीदें रखना मत सेंथिल राज से, क्योंकि सिर्फ अभी बैटिंग कर रहे हैं और उसी से आपको पॉइंट्स देकर जा रहे हैं। बाकी यहाँ से जुर्ग हिर्शी रहेंगे, ऐसा ही कुछ। देखो अगर मैं गलत नाम प्रोनाउंस कर, करूँ ना तो मेरे को करेक्ट मत करना कमेंट सेक्शन, मेरे को पता है एक तो उनके नाम इतने अजीब अजीब है यार। यहाँ से जुर्ग रहेंगे, right hand batter off break bowler, अड़तीस मैच में एक सौ सैंतालीस ही रन से मात्र, हाँ अड़तीस मैच में एक सौ सैंतालीस ही रन है। बट जो सबसे सही चीज़ है वो क्या है कि जुर्ग जो है अभी के लिए बॉलिंग करा रहा है और विकेट अच्छे निकाल रहा है। अभी रिसेंट में मैं आपको दिखाऊंगा तब देखना, विकेट अच्छे हैं इसके। उसके बाद में आपको डेविड मार्क्स देखने को मिलते हैं, पचास मैच में भाई दो सौ रन है और यहाँ से छब्बीस विकेट इन्होंने जो है निकाले हुए हैं, तो ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है। कंसिस्टेंट नहीं है विकेट्स निकालने में, उतने ज़्यादा बहुत ज़्यादा विकेट्स भी नहीं है, बट ठीक है अभी के लिए आपको सही परफॉर्मेंस करता हुआ दिखता है। वैसे ही ओवरसीज़ की टीम में से ऐसे खिलाड़ी मिलना मुश्किल है जो बहुत अच्छा कर रहे हो या पॉइंट्स देकर जा रहे हो अभी के लिए।
उसके बाद में इवान स्टास है, आठ मैच में 75 रन है, दो ही मैच में बॉलिंग कराई जिसमें एक विकेट निकाला है। आपको गेराल्ड सेन देखने को मिलता है, राइट आर्म स्पिन डालता है, अट्ठाईस मैच में रन भाई तीस ही है और बॉलिंग नहीं करता है गेराल्ड सेन, ठीक है, ये ध्यान रखना। बाकी 28 मैच में 30 रन, एक हमने देखा था अपना जो पिछला टी टेन कवर किया, ठीक है, एक बजे वाला, उसमें क्या देखा था, अट्ठाईस मैच में 76 रन वाला खिलाड़ी मिला था। यहाँ उससे ज़्यादा लेजेंड प्लेयर है, अट्ठाईस मैच में मात्र तीस ही रन है, बॉलिंग इसने कभी कराई नहीं है टी टेन में, तो लेने लायक तो ऑब्वियसली नहीं बनता यार। आ, उसके बाद में विंसेंट कोस्ट है, पाँच मैच में इसका नाम मात्र एक विकेट है। उसके बाद में शेख वसीम है, बारह मैच में भाई मात्र यहाँ से चार ही विकेट निकाले हुए। बट जो एक सही पॉजिटिव चीज़ पता है क्या है इस वाले इस खिलाड़ी के अंदर, बारह मैच में इसने तीन ही मैच में बॉलिंग कराई अब तक, ठीक है, नौ मैचेस में कुछ नहीं किया, तीन में बॉलिंग कराई, बट उन तीन मैचेस में विकेट्स निकाल कर दिखाए हैं। उसके बाद में डेविड मिलर है, पाँच मैच में से दो मैच में बॉलिंग कराई जिसमें विकेट इनके नाम सिर्फ तीन है। और उसके बाद में आपको यहाँ से माइकल हार्ट देखने को मिल जाते हैं, जिन्होंने भाई सोलह मैचेस में से सात मैच में बॉलिंग कराई है और तीन विकेट यहाँ से निकाले हुए। तो किसी भी बॉलर के ऊपर इनका भरोसा कर ही नहीं सकते कि भाई वो आज के लिए बहुत अच्छा करके जाएगा। बाकी रिसेंट फॉर्म देखते हैं कौन इनकी बॉलिंग करा भी रहा है कौन नहीं। तो देखो बात करें अपनी ओवरसीज़ की जो रिसेंट फॉर्म है, है ना, यहाँ से वापस आगे देखते हैं रिसेंट जो ओवरसीज़ की फॉर्म रहने वाली है उसमें डैनियल न्यूटन है, ग्यारह एक नौ सात बाईस का यहाँ पर आपको स्कोर देखने को मिलता है। कुछ ज़्यादा खास रिसेंट फॉर्म रहा नहीं है, मतलब उतने भी अच्छे पॉइंट्स नहीं दिए। लियम स्टुअर्ट की तरफ से बात करें तो भाई पिछले पाँच में से बॉलिंग तो इसने पाँचों मैच में कराई है, बट विकेट इसको सिर्फ एक में ही मिला था जिसमें दो विकेट थे। बाकी टाइम ना तो रन है ना विकेट है, एक मैच में रन है इक्कीस, बाकी में तो कुछ भी नहीं है। फिर उसके अलावा सेंथिल राज है, पिछले पांचों मैच एकदम नील बटे सन्नाटा रहा है सेंथिल राज का परफॉर्मेंस। उसके बाद में जुर्ग है, जिनकी तरफ से मैं बोल रहा था कि ये विकेट अभी के लिए निकाल रहे हैं, जो सबसे सही चीज़ है। पिछले पाँच में से चार मैच में जुर्ग ने बॉलिंग कराई जिसमें उसके नाम तीन मैच में विकेट है, मतलब ऐसा है कि भाई चार मैच में कुल मिलाकर इसने पाँच विकेट यहाँ से निकाल दिए, मतलब अच्छी बॉलिंग रही है। ओवरऑल ऑफ ब्रेक डालता है। डेविड मार्क्स की तरफ जब देखते हैं, मैं बोला था आपको कि कंसिस्टेंट है नहीं है, एक ही विकेट निकाला है पाँच मैच में बॉलिंग करा के, सॉरी दो विकेट्स निकाले इसने। बस एक चीज़ ये पॉजिटिव रही कि डेविड मार्क्स जो है बैटिंग करने भी ऊपर आ जाता है तो वो एक चांस रहता है आपके पास में कि भाई रन बना जाएगा, जैसे कि इन मैच में तो बनाए नहीं है बट इस एक मैच में बना गया था। उसके अलावा यहाँ से इवान स्टास है, एक सोलह एक बारह बाईस का आपको स्कोर इसकी तरफ से देखने को मिलता है। गेराल्ड सेंट है नौ एक दो छः का इधर से आपको स्कोर देखने को मिल जाता है इसकी तरफ से। बाकी विंसेंट कोस्ट है, चार मैचेस जिसमें एक ही मैच में इसका नाम विकेट है, बाकी तीन मैच है विकेटलेस। शेख वसीम की बात करें, सिर्फ एक मैच में बॉलिंग कराई है शेख वसीम ने, सिर्फ एक मैच में तीन विकेट निकाल दिए थे, बाकी टाइम बॉलिंग ही नहीं कराई इधर से। बाकी टाइम आप स्कोर देखो बैटिंग से जीरो एक जीरो ऐसा कुछ स्कोर रहा है। डेविड मिलर की बात करें तो भाई पिछले चार में से सॉरी पिछले तीन मैच में से दो में बॉलिंग है जिसमें कुल मिलाकर तीन विकेट निकाले हुए हैं, एक में तो विकेट एक में तो बॉलिंग ही नहीं कराई थी। माइकल हार्ट यहाँ से कंसिस्टेंट रहा है, तीन मैच में बॉलिंग कराई है और तीनों में इसके नाम आपको एक एक विकेट देखने को मिल जाता है। तो ये तो रहती है ओवरसीज़ की टीम।
बॉलिंग देखो इधर से कौन कौन कराएगा वो बता देता हूँ आपको मैं यहाँ से। देखो बॉलिंग आपको यहाँ से लियम स्टुअर्ट कराता हुआ दिखेगा, एक तो दो ओवर पूरे डालने वाला है। उसके बाद में आपको जो हरेशिया जो वो आपको पूरे दो ओवर डालता हुआ दिखेगा। आपको डेविड मार्क्स नई बॉल के साथ में डालता हुआ दिखेगा एक से दो ओवर, ठीक है, ऑलमोस्ट ये पूरे दो ओवर कराएगा वैसे तो। उसके बाद में बॉलिंग कौन कराएगा, विंसेंट कोस्ट आपको यहाँ से एक से दो ओवर आपको इजीली डालता हुआ दिख सकता है। उसके बाद में ये तीन में से भाई मोस्टली माइकल हार्ट तो रहेगा जो बॉलिंग कराता हुआ दिखेगा। मिलर्ड और वसीम थोड़ा सा फिफ्टी फिफ्टी चांस है, कराए भी और ना भी कराए। और उसके बाद में आते हैं ज़रा बारी जीरा यूनाइटेड या गजीरा यूनाइटेड, जो भी बोलना चाहो उनको बोल लो। आ, बाकी यहाँ से देखो सूरज दराई है, ये काफ़ी ज़्यादा मेन प्लेयर बनता है इस टीम का। 10 मैच में 343 रन है जो टी टेन में बहुत ज़्यादा माने जा सकते हैं। 10 मैच में अगर आपने 343 रन बनाए हैं वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। 34.30 का एवरेज है, पाँच विकेट निकाले हुए, नौ मैच में बॉलिंग करते हुए। अचल पटेल है, आठ मैच में 154 रन, 22 का एवरेज है, बॉलिंग से कुछ ज़्यादा हासिल हुआ नहीं है। नसल बंसट की बात करें, बैटिंग से तो कुछ नहीं है, बट छः मैच में सात विकेट निकाल रखे हैं, जो सबसे बड़ी चीज़ यहाँ से बनकर आती है। उसके बाद में यहाँ से तनका कंडेल रहते हैं, छः मैच में रन तो है भाई इनके साठ, बारह का एवरेज है, बट विकेट यहाँ से छः निकाले हुए हैं, तो एज अ बैटिंग और बॉलिंग दोनों से जो परफॉर्मेंस है वो ठीक ठाक सा रहा है। उसके बाद में भुवन आर्यल है, सोलह मैच में सिक्सटी फाइव रन है, एट पॉइंट वन टू का एवरेज देखने को मिलता है। उसके बाद में यहाँ से गुनाकर चपागन रहेंगे, सात मैच में रन तो नहीं है, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स का एवरेज है सिर्फ, तो ज़्यादा कुछ खास बैटिंग से इन्होंने किया नहीं है, बॉलिंग ये कराते नहीं है। उसके बाद में आपको बुद्धि सागर भंडारी देखने को मिलते हैं, आठ मैच में पाँच विकेट के साथ में, right arm medium bowling. Then आपको यहाँ से सितौला देखने को मिल जाते हैं, चार मैच में पाँच रन के साथ में। विष्णु कुंवर है, आठ मैच में दो विकेट निकाले हैं, पाँच पाँच मैच में इन्होंने बॉलिंग कराते हुए। विनय नेपाल है जो कि राइट आर्म मीडियम डालते हैं, चार मैच में इन्होंने अब तक बॉलिंग नहीं कराई है, एक रन बनाए, तो बिल्कुल नहीं लेना। उसके बाद में यहाँ से निवन नवराज योंजन आपको देखने को मिलते हैं, छः मैच में तीन विकेट्स के साथ में। तो ये रहती है भाई कुछ जो पूरी गजेरा यूनाइटेड की तरफ से प्लेइंग इलेवन है एंड उनके क्या कुछ प्लेयर्स हैं। कुछ प्लेयर इनके बहुत अच्छे हैं और कुछ भाई ऐसा है कि लेने का मन नहीं करेगा, ठीक है। ज़रा रिसेंट फॉर्म भी देख लेते हैं। आ, सूरज आप सूरज दराई की तरफ से आप देखोगे 65 रन, 67 रन, 32 रन, एक विकेट, 21 रन और यहाँ 14 रन। तो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है सूरज दराई का वो काफ़ी अच्छा रहा है। As a captain vice captain के लिए भी एक आपके लिए बेहतर ऑप्शन बन जाता है। कोई भी और ऐसा प्लेयर है नहीं जिसने यहाँ बहुत अच्छा किया हो, ठीक है। बाकी अचल पटेल है, फोर्टीन थर्टी फोर, बत्तीस रन है, इक्कीस जीरो, बॉलिंग एक ही मैच में कराई है, बट हाँ स्मॉल लीग के लिए अच्छी चॉइस स्टिल बन जाता है आपके लिए। उसके बाद में नसिल नलिन बसनेट है, एक मैच में पाँच विकेट है और बाकी मैच आपको ये एक एक विकेट के साथ में दिखता है। दो मैच ऐसे भी है जिसमें फ्लॉप रहा है, बट हाँ बॉलर अच्छा है, विकेट वापस से निकाल सकता है। सीवीसी ग्रैंड लीग के लिए भी करना, स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सा रिस्की है बट ट्राई कर सकते हो। तीन नंबर पर है तो बेहतर आपके लिए प्लेयर भी बन जाता है आपकी स्मॉल लीग टीम के लिए। तनका कंदेल जैसा मैंने बोला ऑलराउंड परफॉर्मेंस सभी के लिए दिखा रहा है, एक मैच कंप्लीटली फ्लॉप है, दूसरा ऐसा है कि बॉलिंग से तो कुछ नहीं किया था, बैटिंग से सोलह रन है, बाकी आपको भाई इधर से आपको दो दो विकेट्स देखने को मिलते हैं, तो ऑब्वियसली लेने का तो ऑप्शन आपके पास में बनता ही है।
भुवन आर्यल है, कंप्लीटली फ्लॉप रहा है। उसके बाद में शपागेन की बात करें, ये भी फ्लॉप रहे हैं। बुद्धि सागर भंडारे की तरफ जब जाते हैं तो भाई कुल मिलाकर पिछले पाँच में दो ही विकेट निकाले हैं, बाकी टाइम रहे हैं विकेटलेस। रिसेंट फॉर्म कुछ ऐसा है। सितोला ने बैटिंग से कुछ नहीं किया, बिनय नेपाल ने भी बैटिंग से कुछ नहीं किया। उसके बाद में विष्णु कुंवर है, पिछले चार मैचेस जिसमें एक में तो इनके नाम दो विकेट है और बाकी टाइम ये भी विकेटलेस रहे हैं। भरोसा नहीं कर सकते बट हाँ एक ठीक है, डिसेंट पिक बनता है। सामने ओवरसीज़ की टीम है तो आई थिंक कोई अच्छा करते हुए आपको दिख सकता है कुंवर। बाकी उसके बाद में योंजन है, जिनके अगर हम पिछले पांच मैचेस काउंट करें तो भाई दो मैचेस ऐसे हैं जिसमें इन्होंने विकेट निकाले हुए हैं और दो मैचेस ऐसे हैं जिसमें ये एकदम नीलबटे सन्नाटा रहे हैं। तो ये कुछ आपको गजीरा यूनाइटेड की तरफ से चीज़ें देखने को मिलती हैं। अब बात करते हैं अपनी सीधा टीम की तरफ कि टीम जो है अपनी क्या निकल कर आती है। तो देखो टीम जब हम देखते हैं तो हमने यहाँ से सेंथिल राज को पिक किया हुआ है। उसके बाद में जब हम जाते हैं तो दराई है मेरे पास में, आ, उसके बाद में स्टुअर्ट है, भंडारी हो गए, हार्ट हो गए, हिर्शी हो गए, आ, मार्क को पिक किया हुआ है। बाकी योनजन, अचल पटेल, बासनेट है और उसके बाद में एटलास जो हमारे पास में यहाँ से बॉलर्स निकल कर आते हैं, लास्ट बॉलर उनका नाम है तनका कंडेल। तो ये रहती है पूरी टीम जिसमें captain Suresh Darai, I don't think इससे ज़्यादा बेहतर और कोई कैप्टन बनता है। वाइस कैप्टन आपके पास में ऑब्वियसली ऑप्शंस है जिसमें आप या तो अचल पटेल को कर सकते हो जिसका परफॉर्मेंस ठीक ठाक था, और उसके अलावा वाइस कैप्टन मैंने बासनेट को किया हुआ है। उसका रीज़न है क्योंकि ये नंबर तीन पर है। अगर इसका बैटिंग ऑर्डर नीचे होता है तो फिर वाइस कैप्टन बनाने का कोई मतलब नहीं है, बट अगर नंबर तीन पर है तो हाँ एक अच्छा वाइस कैप्टन ऑप्शन बनता है। ग्रैंड लीग के लिए आपको पता है यहाँ से आप फिर को ट्राई कर सकते हो, जीएल के लिए, सीवीसी के लिए बासनेट को आप ट्राई करके चल सकते हो। कैंडल आपके पास में एक अच्छा ऑप्शन बनता है सीवीसी करने के लिए जब बात ग्रैंड लीग की है तो। तो ये जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से वो भी कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।